यह वो समंदर हैं यह लोग कि अगर आप इन से एक लाइन बोलने को बोलेंगे तो एक लाइन में दस लाइने बोल पाएंगे यह क्योंकि यह लोग इतनी नौलेज इतनी मालूमात है इन लोगों को हम कितना ही कुजे में समेटना चाहें नहीं समेट सकते तो अब मैं बहुत ही हमारे प्यारे शायर बहुत ही अच्छे हमारे दोस्त और बहुत बेनुल अक्वामी शोहरत के हामिल माजिद देवबंदी साहब से दर्खास करती हूँ कि वो तश्रीफ लाएं और शम्स रमजी साहब पर अपने खेलात का इजहार फरमाएं माजिद देवबंदी साहब सदरे मौतरम खावातिन और अज़रात यकीनन नसर सुनना बहुत मुश्किल काम है इससे ज्यादा मुश्किल काम नसर लिखना है प्रोफेसर इकराम साहब का एक एक लवज मौतबरियत की अजमतों का तर्जबान था हमारी खुशनसीबी है आप अजाज़त दे तो शम्स रमजी पर गुफ्तगू कर सकता हूँ और अगर आपको पांच मिनट ज्यादा लगेंगे तो मैं उसको दो मिनट में कर दो मुहिब मुकर्रम अजीजे मौतरम गालिब नदीम दोस्त है के मिजदाक प्यारे भाई एसलम चिश्टी स्टेज पर मौजूद मुफक्किरीन एखाम शौरा एकराम शम्स रमजी से मेरी मुलाकात 1981 में मेरट के एक मुशायरे में हुई थी उसके बाद उनसे मुलाकातों का सिलसिला जारी रहा दो तीन मिनट आप गुफ्तगू ना करने की गुजारिश उसके बाद मुलाकातों का सिलसिला जारी रहा दिल्ली में फिर हम दोस्तों की तरह रहने लगे और एक बड़ा काम उन्होंने किया है नसर में भी नजब में भी सहाफत में भी मैं उनको खिराज एकिदत पेश करता हूँ वक्त देखके तीन मिनट आप से बात करूँगा शमस रमजी अपने में एक अंजुमन थे उनका नाम मदवी दुनिया का ऐसा नाम था कि जिससे गुफ्तगू करके बड़े बड़े पड़े लिखे कदावर शायर अदीब और नकाद मरूब हो जाये करते थे शमस शायर थे अदीब थे नाकित थे महकिक थे माहरे लिसानिया थे और उरूज औ फन का ऐसा इद्रास रखते थे कि शाज उनादिर ही हिन पाक में इस उम्र के किसी शख्स को ये मकाम हासिल हुआ होगा हजरात दो बड़े गिरों के सरगना जो खुद को इस एद के महमान तनकीद निगार साबित करते थे जो खुद को इस एद के महमान ही नहीं महान तनकीद निगार साबित करते थे इस फिक्र में लगे रहते थे कि जो कुछ है वो उनीका है लेकिन इन दोनों से ज्यादा फंद पर शम्स रमजी की नजर के बारे में मैं ये वसूख से कह सकता हूँ जी अज़ान हो रहे हैं शम्स रमजी अपने में कंजुमन थे उनका नाम अदबी दुनिया के एक ऐसा नाम था कि जिस से गुफटगू करके बड़े बड़े पड़े लिके गदावर शायर अदीब और नकाद मरूब हो जाए करते थे शम्स शायर थे अदीब थे नाकित थे महकिक थे माहरे लिसानिया थे और उरूज और फन का ऐसा इद्राक रखते थे कि शाज और नादीरी हिन पाक में इस उम्र के किसी शख्स को ये मकाम हासिल होगा मैं आगे बढ़ता हूँ मुक्तसर कर रहा हूँ दर असल हज़रात उनकी पूरी जिन्दगी अर्दू पढ़ने और अर्दू की जद्दो जहद में गुजरी शायद जिन्दगी में किसी से मरूब हुए हूँ डर और खौफ को करीब भी नहीं आने दिया हिंदू फिर्का परस्तों के खिलाफ शम्शीर बरहना की तरह सामने आते रहे जिसकी वज़ से वो हमेशा हिंदूस्तानी पुलिस को मरूब रहे और कई बार पुलिस ने उन्हें अपना महमान भी बनाया बाबरी मस्जित की शहादत के बाद दिली में होने वाले मुस्लिम कुछ फसाद में वो पुलिस के खिलाफ आवाज उठाने पर उन्हें गिरिफ्तार किया गया और शायद वो उस वक्त पहले आदमी थे उनके घर को लूट लिया गया और उन्हें पांच दिन तक तक ताय मश्क बना कर रख़र गया लेकिन उन्होंने खुद्दारी से जीते हुए किसी की गलत बात बरदाश नहीं की हजरात गरामी शम्स के कौल और फैल में तज़ाद नहीं था कभी भी जूट को जूट कहने में वो कोई तकल्फ नहीं किया करते थे मेरे ख्याल में उसके वज़ा ये होगी कि एक वक्त में कई कई शागिर्दों या नाम नहाद उस्तादों को घजले देनी होती थी किसी को मजमून लिक कर देना होता था किसी को नजब लिक के देनी होती थी किसी को घजल लिक के देनी होती थी बहरहाल हर एतबार से शम्स रमजी एक अपने मेक एहमियत के हामिल थे और मुक्तसर कर रहा हूँ आगे बढ़ रहा हूँ अर्दो जबानो अदब की शायद कोई सिन्फ ऐसी हो जिसमें शम्स रमजी ने तबाजमाई न की हो हमदनात मनकबत गजल रुबाई कता दोहा मुस्तजाद गजल नमनजम मरसिया नोहा सलाम कसीदा वगएरा मगर उनकी मखसूस सिन्फ गजल ही रही बकौल रशीद एमस सिद्धी गजल अर्दो शायरी की आबरू है इस से कबल के उनके बारे में मैं अपनी राय कायम करूँ अर्बाब कलम की आरा तहरीर करता चलूँ जिस से शम्स की शक्सियत को बेहतर तोर पर समझा जा सकता है शम्स रमजी दिली की असात अज़ए फन की सफ से तालुक रखते है उन जी शम्स रमजी दिली के साथ अजय फन की सफ से तालुक रखते हैं उनकी फालियत शेरो सुखन ही नहीं तालीम तहजीब सियासत सहाफत और समाजी फलाव खिदमत अलगरज हर शोबे में अपना लोहा मनवाती रही है उरूज और इल्म बयान के रमूज पर गहरी नज़र रखते हैं इसलिए शायरी और रुफन शायरी तफ्हीम और तनकीद उनकी शोरत और तौकीर का वसीला बना ये अलफाज थे प्रोफेसर कमर रईस के जो मैंने आपके खिदमत में पेश किये चंद जुम्ले और सुन लीजे मजमून पांच मिनट का था लेकिन मैं इसे मुक्तसर कर रहा हूँ हजरात गरामी शम्स रम्जी शख्सी एतबार से कई हैसेतों के मालिक थे शेरी, अदबी, सियासी और समाजी हलकों में ये पहचाने जाने वाले शायद अपनी उमर में अहमतरीन दिल्ली के शोरा में नस्रिगारों में शामिल होते थे शम्स Drumzý की शायरी और शेक्सियत के सिलसे में प्रोफैसर कमर रईस मज़र इमाम की राय के इक तबासात मैंने इसलिए पेश किये हैं कि उनके वारे में मेरी राय की भी सनद हो जाए अरुई निया की तमाम ही मशाहिर, शख्सियात ने उनके बारे में अपने कीमति राय पेश की है जो उनके लिए अदब में जिन्दा रहने के लिए काफी है ज्यादातर मुशाहिर की आरा में एक बात मुश्तरक है कि तमाम एहले कलम ने उन्हें नई नसल का नुमाइंदा मुम्ताज और मौतबर माहर अरूज और फन तसलीम किया है हजरात गरामी अब इन हजरात की आरा के बाद में क्या अर्ज कर सकता हूँ अलावा इसके के दोस्ती का फर्ज अदा करूँ लहाज़ चंद सुतूर तहरीर कर रहा हूँ आखिर के दो पहरे एक मिनट में शम्स रमजी 1960 में गिन्नौर जिल बदाईं उतर परदेश के एक एहल इल्म खानदान में पैदा हुए खानदान आज भी गिन्नौर के चंद शुरफा खानदानों में शमार किया जाता है अब्तदाई ताली मदर्सा मदिनत अलूम में हासल की इसके बाद स्कूल में वराए रास चौती जमात में दाखला लिया और गिन्नौर से 1980 में इंटरमीडियेट का इमतान पास किया तलाश मार्श में देली आ गए और तब से यहीं के होके रह गए दिली आकर प्राइवेट तोर पर बी-ए और एमे के डिग्रियां हासल की शायरी का शौक आया में तिफली से ही रहा सहाब सुखन अल्लामा अब रैसनी गिन्नौरी की कुर्बस से जौक शेरी पैदा हुआ 1973 में शेर कहना शुरू किया और 1976 में अल्लामा रम्ज आफाकी मरहूम के हलके तलामजा में शामिल हुए और बकौल अल्लामा रम्ज आफाकी अपने आपको अदबी हलकों में अजर में श्चम्स साबित करके श्चम्स ने बड़ा मकाम हासिल किया आखिर का पैरा इसमें कोई शक नहीं कि श्चम्स रम्जी का नाम अदबी हलकों में मेहरे ताबां की तरह है उनकी पूरी जिन्दगी गेस्वे अर्दू समारने और सजाने में गुजरी महबत लगन जुस्तजू ने उन्हें अदब के इस मकाम पर पहुँचा दिया जहां इस उम्र में दूसरी मिसाल नहीं मिलती गजल, नजम, नसर और अदब के मुक्तलिफ असनाफ के जरीए उन्हों ने अर्दू जबानों अदब को अपने ख्यालात, नजरियात, मुशाहिदात और अलफाज के जखीरे से माला माल कर दिया इसके बावजूद उन्होंने सस्ते शुहरत के रास्ते तलाश नहीं किये, जो बहुत अहम बात है सचाई यह है कि वो उन लोगों में से थे, कि नसताईश की तमन्ना, नसहिले की परवा मंदर जजेल अशार को पढ़कर आप अंदादा लगा सकते हैं कि उन्होंने घजल में बलंदी की तरफ किस तरह से सफर किया उनके कुछ आहम अशार में आपकी नजर कर रहा हूँ एक शेर असलम भाई ने सुनाया, चंद अशार में पेश करता हूँ जहां खयाल के दरिया भी सूख जाते हैं जहां खयाल के दरिया भी सूख जाते हैं हमेले फिक्र वहां तश्नगी बुजाते है शम्स का दूसरा शेर कभी जो उनका सरापा उतारना चाहूं आओ अना आजो अपनी जगा आजो वो तो बहुत मुख्य मिलेंगे मेरा आखरी मिनिट नहीं तो बाद में कर लीज़े इधर बहुत खतरनाक लोग बैटें जर अब ख्याल लगको बाबा जी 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 वो फत्वे देने को तैयार है आखरी आखरी एक मिनट बस कोई बाद लेकिन ये मुईन ने कहा भी हमारे अजीज हैं ये बहुत आहम महफिल है मुईने में 20 दिन हम मुईने में बाहर रहते हैं लेकिन मुईने के हवाले से किसी शायर और नस्रिगार को याद करना ये हमारी नई तर्तीब का हिस्सा है जो इन्शाललत आला असलम चिश्टी है और हम सब जारी रखें बलके मैं तो कहता हूँ कि जिन्दगी में भी याद करें तो वो खुश हो जाएगा मरने के बाद उसे क्या मालूम को उसे याद कर रहा है कर नहीं कर रहा है जिन्दगी में भी याद किया जाए बहुत संजीदा महफिल है जहां ख्याल जहां ख्याल के दरिया भी सूख जाते है हमेले फिक्र वहां तश्णगी बुजाते है सुनिए गई शेर कभी जो उनका सरापा उतारना चाहूं देखे गजल की सरापा मुलाइधा फर्माए कभी जो उनका सरापा उतारना चाहूं तो खुश्बूँ के मुसल्सल पयाम आते हैं है न सरापा के हوाले से खुश्बों के पयाम कमज़ा ले जेगा कभी जो उनका सरापा उतारना चाहूं तो खुश्बों के मुसल्सल पयाम आते हैं और सुनिए हुर्मत-इअल्फास से पैहम वुदू करता रहा है न हुर्मत-इअल्फास से وضوح حرمتِ الفاظ سے پہہم وضوح کرتا رہا میں کتابوں سے ہمیشہ گفتگو کرتا رہا اور اس شیر میں شمس کا مطالبہ بہت پڑھتے تھے خود پڑھتے تھے حرمتِ الفاظ سے پہہم وضوح کرتا رہا میں کتابوں سے ہمیشہ گفتگو کرتا رہا آئے آئے بھئی آخری شیر ملحظہ فرمائے اس کے بعد اجازت فرش تو آؤ میری درسگاہ میں بیٹھو مارفت کا ایک شیر سنیے شمس کا فرش تو آؤ میری درسگاہ میں بیٹھو بیان رتبہ انسان کرنا چاہتا ہوں اب آپ ملحظہ فرمائے ساغر بھائی آپ سب دیکھئے کہ اشرف المخلوقات انسان کو بنایا گیا فرشتے سے بڑی عظمت انسان کی ہے اب پھر شیر سنیے فرشتے سے بڑی عظمت انسان کی کیوں ہے اس لیے ہے کہ فرشتہ گناہ نہیں کر سکتا انسان گناہ کر سکتا ہے اور نہ کرے یہ اس کی importance مقام تیرہ فرشتوں سے اس لیے ہے بڑا کہ اپنے نفس کو اپنا غلام کرنا ہے اس لیے فرشتے سے بڑا ہے فرشتوں آؤ میری درسگاہ میں بیٹھو بیان رتبے انسان کرنا چاہتا ہوں بیان رتبے انسان کرنا چاہتا ہوں اور آخری شیر ملحظہ فرمائے محترمہ سماعت فرمائے آخری شیر بسی ہوئی ہے یہ کیسی خوشبو مجھ میں بسی ہوئی ہے بھئی کیا شیر کہا شرم سرن جنتی تو ہیں وہ دعا تو کرنی چاہے لیکن جنتی ہیں جنت آپ کے ہمارے لئے بنائی گئے کسی اور کے لئے نہیں بنا گئی تھوڑے کانوان ایڈ دیے جاتے ہیں جنت ہمارے لئے ہے یہ آپ مطمئن ہے بسی ہوئی ہے یہ کیسی خوشبو مجھ میں شاید آ کر بیٹھ گیا ہے تو مجھ میں کتنا اچھا شاعر تھا بسی ہوئی ہے یہ کیسی خوشبو مجھ میں شاید آ کر بیٹھ گیا ہے تو مجھ میں اور آخری چند لائنیں اس کے بعد میں آپ کے درمیان سے ہٹ جاؤں گا شمس رمزی کے ان اشار سے آپ نے اندازہ لگایا ہوگا کہ وہ کس نئے پنسے شیر کہنے کا صلیقہ رکھتے تھے میں ہر شخص کو عزت میں ہر شخص کی عزت کرتا ہوں جو علمی ہو شمس بے پناہ باصلائیت ہوتے حالات کا شکار رہے انہوں نے نجانے کتنوں کو شاعر بنا دیا کتنوں کو صحافی اور نجانے کتنوں کو اردو لکھنا پڑنا سکھا دیا یہ الگ بات کسی نے ان سے استفادہ کرنے کے بعد اظہار نہیں کیا شیر کہنے میں ان کو مہارت حاصل تھی بہت تیز شیر کہنے والے تھے دلی کے چند شورہ میں ان کا شمارت بہت تیز شیر کہنے والوں میں ہوتا تھا نصر کی کئی کتابوں میں انہوں نے اپنے قلم کا جادو جگایا ان کے مضامین میں زبان چاہے نا شاہستہ ہو ملائضہ فرمائیں ان کے مضامین میں زبان چاہے نا شاہستہ ہو لیکن بہرحال وہ نصر لکھنے میں خاصی مہارت رکھتے تھے اور اس کو سچائی کے ساتھ نباتے تھے غزل کے ساتھ ساتھ منقبت ان کا آزمودہ میدان تھا یوں کہیے کہ شائری کی ہر سنف میں کچھ نہ کچھ کہتے اور اس کو خوب سلیقے سے پڑھتے اللہ کرے جلد وہ وقت آئے کہ شمس رمزی کا کوئی شاگرد ان کی شخصیت اور شائری کے حوالے سے کوئی ایسا تحقیقی کام کر سکے جو فیلحال ناممکن نظر آتا ہے کہ اب لوگ زندوں کے قدر نہیں کرتے مرنے کے بعد کیا کریں گے افسوس یہ ہے کہ انہوں نے ایک شاگرد ایسا نہیں چھوڑا جو ان کے بعد اس سلسلے کو آگے بڑھاتا اور نئے لکھنے والوں کے لئے کچھ نقوش چھوڑتا ان کو سب سے بڑا خیراج عقیدت یہ ہوگا کہ ان کی شائری اور شخصیت کے مصبت پہلوں کو زندہ رکھا جائے جس سے آنے والا وقت یہ جان سکے کہ شمس رمزی کا نام کوئی شخص شمس رمزی نام کا کوئی شخص تھا جو سترہ فرودی دوہزار سترہ کو اس دنیا سے چلا گیا اور ساتھ میں صرف اور صرف اپنی یادیں چھوڑ گیا کہ کہاں وہ بات کہاں ایسے عز و شان کے لوگ بڑے عظیم تھے وہ میرے خاندان کے لوگ ہم اپنے عہد میں جو کچھ بھی ہیں غنیمت ہیں تلاشیے گا کہاں ایسی آنبان کے لوگ اور وہیں وہیں بڑی انسانیت ہوئی محسوس جہاں جہاں بھی ملے ہیں میری زبان کے لوگ بہت شکریہ بہت شکریہ